पहले ऐसे होता था कि लोग बहुत ज़्यादा हार्डवर्क करते थे, मेहनत करते थे और सफल हो जाते थे अपने मेहनत के दम पर, यानी रात दिन पढ़ते थे, किताब खोल के रट जाते थे एक तरह से और एग्जामिनेशंस देते थे और क्वालिफाई कर जाते थे। लेकिन मैं बता दे रहा हूँ, अब वैसा नहीं होने वाला, यानी आपका हार्डवर्क से कहीं ज़्यादा मायने रहेगा स्मार्ट वर्क, तभी आप क्वालिफाई कर पाएंगे। पहला बात इसको ध्यान में रख लीजिए, क्योंकि याद रखिएगा दोस्तों कि रेस हमेशा घोड़ा जीतता है, गधा कभी रेस नहीं जीतता है, याद रखिएगा। क्योंकि गधा मेहनत बहुत ज़्यादा करता है घोड़े से, लेकिन रेस हमेशा घोड़ा ही जीतता है। इसीलिए मेहनत आप गधा जैसा करिए, लेकिन आपका जो तकनीक होगा वो आपका घोड़ा जैसा होना चाहिए, तभी आप फाइनली जीत पाएंगे, यानी आप एग्ज़ाम को क्रैक कर पाएंगे। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जेएसएससी के परीक्षा संशोधन नियमावली 2021 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इसी संशोधन नियमावली पर झारखंड में जितनी भी नियुक्ति होगा वो इसी नई नियुक्ति नियमावली पर ही आधारित होगा। और इसको लेकर दोस्तों कई सारा खामियों की बात चर्चा में सामने आया था। तो इसी को लेकर दोस्तों विधानसभा के शीतकालीन सत्र में ये प्रश्न विधायक के द्वारा उठाया गया था, अल्पसूचित प्रश्न में, जिसका जवाब जो सरकार के द्वारा दिया गया है उन्हीं से रिलेटेड चीज़ों के बारे में हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। दोस्तों, जो नई नियुक्ति नियमावली है परीक्षा संचालन जेएसएससी के द्वारा, वो बेसिकली छः है, जिसमें पहला जो है वो मैट्रिक स्तर पर, यानी मैट्रिक लेवल में जो संशोधन हुआ है उसमें है। दूसरा है टेन प्लस टू लेवल पे, इंटरमीडिएट लेवल पर, ठीक है। और जो तीसरा है वो है टेन प्लस टू लेवल पर, यानी इंटरमीडिएट लेवल का ही है, जिसमें कंप्यूटर ज्ञान और हिंदी टंकन, यानी कंप्यूटर नॉलेज के साथ जो हिंदी टाइपिंग वाला आता है, टंकन वाला, उससे संबंधित एक नियुक्ति नियमावली है। चौथा जो है वो है जेएसएससी डिप्लोमा तकनीक एवं विशिष्ट जो सेवा है उससे संशोधन नियमावली है, डिप्लोमा आधारित, ठीक है, जिसमें जेई वगैरह होता है। और कुछ जो जैसे जो पांचवा है वो है आपका स्नातक स्तर वाला, यानी जो सीजीएल लेवल का जो है, ग्रेजुएट लेवल में जो एग्ज़ाम होगा उससे संशोधन नियमावली। और एक जो है छठा वो है आपका थोड़ा तकनीकी, यानी ग्रेजुएशन लेवल में जो तकनीकी वाला है उससे संबंधित है। तो इसी से संबंधित जो नई नियुक्ति नियमावली बना था, इसी को लेकर प्रश्न किया गया है। तो इन्हीं जो छह नियुक्ति नियमावली है दोस्तों, इन्हीं को लेकर जो प्रश्न किया गया था वो प्रश्न मैं आप लोगों के सामने बताना चाहूँगा। देखिए, जो प्रश्न पूछा गया था वो प्रश्न है कि क्या यह बात सही है कि जेएसएससी परीक्षा संशोधन नियमावली 2021 जो है के तहत गैर आरक्षित श्रेणी के झारखंड के मूलवासी खतियानी छात्र यदि राज्य के बाहर मैट्रिक इंटर पास किए हैं तो वो आवेदन नहीं दे सकते हैं, ये प्रश्न किया गया था। यानी बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं झारखंड में जो मूलवासी है, वो खतियानधारी है यहीं के, लेकिन उन्होंने अपनी पढ़ाई जो है, शिक्षा दीक्षा वो किसी अदर स्टेट से किए हुए हैं। तो क्या वो यहाँ पर जो नियुक्ति होगा झारखंड में, यानी जो नई वैकेंसी आएगा, क्या वो उसके लिए आवेदन के पात्र होंगे, ये प्रश्न किया गया था। तो इसका दोस्तों जवाब जो दिया गया है, देखिए जवाब ये है कि इसमें देखिए झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा विभिन्न पदों पर नियुक्ति हेतु आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं के लिए निम्न परीक्षा संशोधन नियमावली का गठन किया गया है। जो ये गठन किया गया यानी छः बेसिकली यही गठन किया गया है। और इन्हीं से जो प्रश्न है यानी उत्तर जो दिया गया है, देखिए उत्तर को सुनिए कि इसमें कहा गया है कि उपयुक्त गठित संशोधित नियमावली के अनुसार झारखंड कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली मैट्रिक लेवल हो, इंटरमीडिएट लेवल हो, यानी ग्रेजुएट लेवल पर हो, ठीक है, एवं विशिष्ट योग्यता स्तर के परीक्षाओं के लिए इसमें कहा गया है कि झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षिक संस्थान से उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। इसके साथ ही ये भी रखा गया है कि अभ्यर्थी को स्थानीय रीति रिवाज, भाषा एवं परिवेश का ज्ञान होना अनिवार्य होगा। यानी जो भी होगा, एक तो कंडीशंस ये है कि आपका जो शिक्षा दीक्षा है वो झारखंड राज्य से ही होना चाहिए, और दूसरा है कि यहाँ के रीति रिवाज भाषा का ज्ञान आप में होना चाहिए, तभी आप आवेदन कर सकते हैं। और साथ में एक चीज़ और इसमें जोड़ा गया है, परंतु यह भी झारखंड राज्य की आरक्षण नीति से आच्छादित अभ्यर्थी के मामले में झारखंड राज्य में अवस्थित मान्यता प्राप्त शैक्षणिक संस्था से मैट्रिक इंटर टेन प्लस टू कक्षा उत्तीर्ण होने वाले संबंधित प्रावधान शिथिल रहेगा। यानी अगर वो किसी भी आरक्षण का लाभ ले रहे हैं झारखंड से, तो वो ऐसे स्थिति में अगर आप बाहर से भी आप डिग्री प्राप्त किए हैं तो आप आवेदन डाल सकते हैं। ये था पहला प्रश्न दोस्तों। इसी संशोधन नियमावली से जो दोस्तों दूसरा प्रश्न पूछा गया है, वो प्रश्न पूछा गया है कि चूँकि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि इस नियुक्ति नियमावली को जो बनाया गया था, इसमें जो बाहर के कैंडिडेट यानी यहाँ के मूल निवासी होने के बावजूद अगर आप अदर स्टेट से अपना टेंथ ट्वेल्थ किए हुए हैं, वैसे स्थिति में आप यहाँ आवेदन नहीं कर सकते हैं। तो ये अपने आप में अगर देखा जाए तो संविधान के जो आर्टिकल है, आर्टिकल 14 और 16 का ये उल्लंघन माना जा रहा था। तो इसी को लेकर प्रश्न किया गया है, क्या यह बात सही है कि उपरोक्त प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 14 एवं 16 का उल्लंघन करता है, जिस कारण न्यायालय में सामान्य नियुक्ति भी प्रभावित होगी? ये प्रश्न किया गया था, ठीक है, विधायक जी के द्वारा, जिसका जवाब जो दिया गया है दोस्तों, देखिए इसका जवाब क्या दिया गया है। इसमें कहा गया है कि उपयुक्त वर्णित संशोधित नियमावली, यानी ये जो संशोधित नियमावली है कि गठन के क्रम में प्रस्ताव एवं अधिसूचना प्रारूप पर जो ड्राफ्ट किया गया था दोस्तों नई नियुक्ति नियमावली का, इसमें वित्त विभाग की सहमति, देखिए इसमें वित्त विभाग की सहमति लिया गया था, साथ ही विधि विभाग का परामर्श एवं विद्वान महाधिवक्ता, ठीक है, यानी इन लोगों को राय का विधिक मंतव्य प्राप्त किया गया है, इन लोगों से राय लिया गया है। तदुपरांत प्रस्ताव एवं अधिसूचना प्रारूप पर मंत्री परिषद की स्वीकृति प्राप्त कर अधिसूचना निर्गत की गई है। यानी दोस्तों इसमें साफ और स्पष्ट रूप से ये कहा गया है, जो जवाब दिया गया है उसमें ये कहा गया है कि सरकार इस नई नियुक्ति नियमावली को बनाने का जो आधार है, इसमें वित्त विभाग के साथ ही विधि विभाग और विद्वान महाधिवक्ता का राय को लिया गया है और तदुपरांत यानी उसके बाद ये विचार किया गया है, तभी जाकर कैबिनेट के स्वीकृति के बाद इस अधि जो संशोधित नियमावली है इसको जारी किया गया है। तो दोस्तों ये है एक तरह से जो सवाल जवाब था, ये दिया गया है नई नियुक्ति नियमावली को लेकर। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि मैं, मैं इस प्रकार के लेटेस्ट अपडेट से जुड़ी जानकारी का वीडियो आप सभी के लिए लेकर आते रहता हूँ। धन्यवाद।